हाँ जी, वेरी वेरी गुड इवनिंग। एक बार वॉइस चेक कर लीजिए, वॉइस क्लियर है आप सभी स्टूडेंट को? वॉइस चेक कर लीजिए एक बार। आ, कितने दो क्लास छुट्टी हो गई, कितनी हो गई? तीन। वेडनेसडे को भी नहीं हुई थी, फ्राइडे को भी नहीं हुई और मंडे भी नहीं हुई। बहुत लंबी छुट्टी हो गई। वेडनेसडे को क्यों नहीं हुई थी? वेडनेसडे की क्लास डाल दी थी मैंने, इसलिए नहीं हुई थी। क्लियर। आप मुझे ना डाउट बताते जाइएगा, मैंने कुछ इलस्ट्रेशन अपलोड भी किए हैं रिकॉर्ड करके, आप डाउट बताइएगा जैसे आयुषी ने बताया, क्योंकि दो तीन दिन का गैप हो गया, कुछ वो मेडिकल रीज़न था जिसकी वजह से गैप हो गया। अब क्या करें, पहले मैं सेवन पॉइंट थ्री बताइए, सेवन पॉइंट थ्री क्या मैंने अपलोड करा था, नहीं करा था, मैं देख भी लेता हूँ। सेवन पॉइंट थ्री बताइए, आपको अपलोड मिल गया था कंटेंट के अंदर? ये डाउट में है आपका, पूछ लेते हैं। आयुषी का कहना है डन, मैंने अपलोड कर दिया था ये, यस और नो में बताइए। यस, ठीक है। आ जाइए सेवन पॉइंट फोर, सेवन पॉइंट फोर बताइए, सेवन पॉइंट फोर ये डाउट है, हो गया। सेवन पॉइंट फोर क्या ये वीडियो मैंने अपलोड करा है सेवन पॉइंट फोर, यस और नो में बताइए। डन सर, हो गया, ओके। सेवन पॉइंट फाइव क्या मैंने ये अपलोड किया है या नहीं? नो सर बट हो गया। अच्छा, अपलोड नहीं किया। ये वाला अपलोड किया है, हो गया या नहीं? सेवन पॉइंट फाइव जितने स्टूडेंट हैं आप सभी ने फोल्डर, जो बच्चे नए हैं उनको आज की क्लास में अपलोडेड है। ओके चलिए ठीक है, डन। सेवन पॉइंट सिक्स अपलोडेड है या नहीं? अगर अपलोड नहीं है तो मैं करा दूंगा, कोई बात नहीं, अगर आपका हो गया तब भी मैं करा दूंगा ये वाला, ठीक है। सेवन पॉइंट सिक्स बताइए, अपलोडेड और नॉट, ये हो गया आपका।
अपलोडेड, ओके अपलोड हो गया तो टेंशन नहीं है। 7.7 अपलोडेड और नॉट? यस यस, 7.7 ये हो गया। 7.7 अपलोडेड और नॉट? यस सर अपलोडेड है, ओके। 7.8 हो गया। 7.8 अपलोडेड और नॉट? 7.8 बताइए। 7.8 आयुषी का अपलोडेड, डन, ओके। 7.9, 7.9 अपलोडेड और नॉट? जो मैंने अपलोड कर दिया है वो तो देख के कर ही लेंगे, अगर नहीं अपलोडेड है तो वो फिर दिक्कत है। 7.9 अपलोडेड और नॉट? 9 एंड 10 बोथ अपलोडेड, ओके। 10 भी अपलोड हो गया। 10 में डाउट था क्या आपका? 9 में डाउट है, फिर आप अपलोड कोर्स एक्टिवेट करेंगे फिर आपका। 7.1, इसका आधा क्वेश्चन कहाँ आ गया? Following available illustration 4 11, financial leverage, ये क्या कह रहा है? इसका आधा क्वेश्चन कहाँ गया? बच्चे कह रहे हैं 10 9 10 11, इतना ही है या कुछ और भी है? ये पता नहीं क्या आया ये, ये तो क्वेश्चन है नहीं। 11 बताइए अपलोड किया है नहीं किया? देखना 11 इसमें बुक में। नो, नॉट अपलोडेड। क्वेश्चन देख लेते हैं क्या है ये, आगे तो नहीं है इसका आधा पार्ट। 12 13, चलो अभी 7.11 कराते हैं। 1 2 बताइए अपलोडेड और नॉट? 1 2 7.12, 7.12 अपलोडेड और नॉट?
Seven point one two uploaded and done. Seven point one three uploaded और नॉट, क्योंकि मैंने कहा था सारी चीजें जितने भी है वो डन अपलोड कर दीजिए। Seven point one three uploaded और नॉट। अच्छा इलेवन पूरा नहीं आ पाया वहाँ पे, चलो क्वेश्चन ही नहीं है तो फिर देखते हैं, वैसे हो जाएगा, सिंपल है। Uploaded I have doubt, Ayushi का कहना है डाउट वन थ्री में, बताइए इसमें क्या डाउट है? अपलोडेड है लेकिन डाउट बताइए क्या था इसमें। क्वेश्चन एक बार एक्सप्लेन कर देता हूं, डाउट है तो। क्वेश्चन कहता है calculate EPS, solid limited और साउंड लिमिटेड, दो कंपनी, एक ये कंपनी और ये कंपनी, दोनों कंपनी का नाम है। Twenty percent before tax return assets, अब यहां पे ना एसेट्स के ऊपर रिटर्न दे रहा है और टोटल एसेट्स ये है, तो यानी आपका ईबीआईटी बता रहा है, आपको बता रहा है यहाँ पे क्या ये ईबीआईटी, जब कभी ऐसे बोले तो ईबीआईटी है। तो किस पे है सर? ऑन एसेट्स। कई बार टोटल एसेट्स बोलता है, कई बार ऑन एसेट्स बोलता है। तो कितने परसेंट है ए पार्ट के अंदर? Twenty percent before tax on assets, B ten percent before on tax assets on the basis of following data. तो एक के लिए हमारा मतलब दो पार्ट हो गए एक तरीके से, तो ट्वेंटी परसेंट कितने हो गए, ये कितने, तीन छह एक सात, तो बीस लाख हो गए ट्वेंटी परसेंट, ठीक है। टेन परसेंट बी के लिए, अब I don't know B किसके लिए कह रहा है, क्वेश्चन में क्लियरिटी नहीं है, तो बी के लिए आप इसके ऊपर मान सकते हैं। इक्विटी शेयर कैपिटल दस रुपए का एक है और ये रुपीस के टर्म्स में है, दस रुपए का एक है, ये रुपीस नंबर नहीं बोल रहा, फेस वैल्यू टेन ईच है, क्वेश्चन में लिखना चाहिए था ये वैसे। तो कितने हैं, दो चार छह, दस लाख, तो आपका इक्विटी शेयर कैपिटल हो गया एक लाख। यहां पे डेट भी है। Comment on the financial leverage if the firm assuming tax rate fifty percent. हमें बस यहाँ financial firm assuming tax rate fifty percent. तो सबसे पहली बात, जब आप फाइनेंशियल लीवरेज निकालते हो तो टैक्स का काम नहीं होता, लेकिन ईपीएस निकालने के लिए टैक्स का काम होगा। तो ईबीआईटी बीस लाख मिल गया, इसमें से इंटरेस्ट माइनस कर दोगे जो कि पहले केस में जीरो है, तो आपका ईएटी भी यही आ जाएगा, आपका मतलब कि बीस लाख ही आ जाएगा। फाइनेंशियल लीवरेज जिसका वन हो जाएगा। इसके बाद इसमें से आप क्या माइनस करोगे, टैक्स माइनस करोगे फिफ्टी परसेंट, दस। Now check करिए, क्लियर है वॉइस?
अभी चेक करिए आप, अब आ गई होगी। यस, वो बैटरी डाउन हो गई थी इसकी। पहले बताइए 7.13 यही क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, क्योंकि मेरी किताब में कोई और दिख रहा है, यहाँ कोई ऐसे कैसे पॉसिबल है? 7.14 है मेरी किताब में, और उसमें 13 है। किताब बदलने के साथ चेंज हो गया है। मुझे बताइए 7.13 यही क्वेश्चंस के बारे में पूछ रहे हैं, एक आयुषी एक दिया का, दोनों बताइए क्या इसी क्वेश्चन के बारे में पूछ रहे हैं या कोई और क्वेश्चन है? बता नहीं रहे बच्चे, क्वेश्चंस को अपडेट भी करना पड़ेगा। Sir seven point seventy one point four two, मैं समझ नहीं पाया आयुषी। ये क्वेश्चन जो आप बता रहे हैं इसमें डाउट सबसे पहले तो बताइए ये। Sir answer is showing 71.42 in illustration 13, 71.42, नहीं नहीं, हाँ बिल्कुल मैं कर ही देता हूँ इस क्वेश्चन को। आपका डाउट है या क्लियर है?
नहीं आपने टाइम दिया।
10 तक दिया था, चलो 10 तक दिया था तो ये कर देता हूँ, ये क्वेश्चन ही कर देता हूँ, नहीं तो मैं कंफ्यूज रहूँगा और आप भी कंफ्यूज रहोगे कि भैया होना क्या है और करना क्या है, तो एक दो बच्चों का रह गया तो फिर वो समस्या हो जाएगी। मैं सिर्फ एक ना एक परसेंटेज के हिसाब से करके दिखा रहा हूँ, ठीक है आपको, सिर्फ 20% के हिसाब से दोनों का कर दूँगा, बाकी 10 के तो वही सेम करने हैं जो कि आप कर लोगे। ये चार कॉलम बन गए तो मैं चारों ही कर देता हूँ, चलिए बन जाएँगे चार कॉलम, है ना।
एक, ये दस परसेंट, दस परसेंट दो कंपनी, दस परसेंट और दस परसेंट। हाँ क्या कह रहे हो? अब देखो सबसे पहले क्वेश्चन में हमें ईबीआईटी, ईबीआईटी के बारे में क्वेश्चन में क्या कहता है कि जो हमारा देखो ये बिफोर टैक्स रिटर्न, तो बिफोर टैक्स जब भी बोले तो आपको ईबीआईटी ही बोल रहा है, तो इंटरेस्ट ना ही बोला वो अलग बात है, लेकिन ईबीआईटी है ये। तो आप 10% कहता है तो 10% पहले कहता है 20%, तो 20% इसके भी टोटल एसेट्स पे, इसके भी टोटल एसेट्स पे, दोनों केस में 20% के, यहाँ मैं 20% रिटर्न के अकॉर्डिंग करने जा रहा हूँ और यहाँ मैं 10% रिटर्न के अकॉर्डिंग करने जा रहा हूँ, ठीक है। ये आर है, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा 20 लाख, यहाँ भी 20 लाख क्योंकि 1 करोड़ है, और यहाँ पे 10 लाख और यहाँ पे 10 लाख आ गया। सबसे पहले इसमें से क्या माइनस करेंगे सर? सबसे पहले इसमें से इंटरेस्ट माइनस करेंगे। पहले वाला केस, ये इसको हम बोल रहे हैं सॉलिड और ये है हमारा साउंड। इसके ऊपर इंटरेस्ट की बात करें तो भैया यहाँ लोन ही नहीं है तो इंटरेस्ट कहाँ से होगा, तो जीरो। इस वाले केस में हमारा लोन है 5 लाख का, तो 5 लाख पे 12% कितना हो जाएगा, 50 लाख है तो 50 लाख पे 12% 6 लाख। अगेन इस पे जीरो हो जाएगा और यहाँ पे क्या रहने वाला है, 6 लाख, क्योंकि लोन में कोई बदलाव नहीं है। अब आ जाएगा हमारा ये ईबीटी, मतलब टैक्स नहीं है, ये तो 20 लाख ही आ गया और ये 14 लाख आ गया और ये 10 लाख रहेगा और ये 4 लाख होगा। अब इसमें से माइनस कर दो टैक्स, टैक्स बोला हुआ है 50%, तो ये 10 लाख हो गया और ये 7 लाख हो गया, ये 5 लाख हो गया, ये 2 लाख हो गया। प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यानी पीएटी, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स जो कि शेयर होल्डर में बटेगा, ये 10 लाख बट जाएगा, ये 7 लाख बट जाएगा, ये 5 लाख बट जाएगा, ये 2 लाख बट जाएगा। नाउ ईपीएस निकाल देते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन ईपीएस। तो ईपीएस क्या होगा, पहले केस में नंबर बात करते हैं तो ये ना 1 करोड़ है और एक शेयर कितने का, 10 रुपए का, तो पहले केस में आपका 10 लाख शेयर हो जाएंगे, 10 लाख शेयर। और दूसरे केस में 50 लाख है तो यहां हो जाएंगे हमारे 5 लाख शेयर, ठीक है ना। तो अब पहले केस के अंदर, इसके अंदर हमें 10 लाख से डिवाइड करना होगा, तो 10 लाख डिवाइडेड बाय 10 लाख, that is कितना आ गया 1। इस केस में हमें किससे डिवाइड करना होगा, 5 लाख से, क्योंकि दूसरे केस में 5 लाख है, तो 7 लाख डिवाइडेड बाय 5 लाख, 1.4 आ गया ईपीएस। अगले केस में हमें करना पड़ेगा फिर से, इस केस में 10 लाख से डिवाइड तो 0.5 आ गया, और इस केस में 2 लाख को हमें 5 लाख से डिवाइड करना पड़ेगा तो 0.4 आ गया, ठीक है। तो एज पर द कंडीशन अगर देखा जाए इन दोनों में कंपेयर, क्योंकि हम सेम परसेंटेज रिटर्न पे कंपेयर कर सकते हैं, तो इन दोनों में कंपेयर किया जाए तो अभी बेटर ये लग रहा है कि हम लोन लेके काम करें। इन दोनों में भी हम कंपेयर करें तो बेटर ये लग रहा है कि हम लोन ना लें तो बिना लोन के ज़्यादा बेटर है, क्योंकि लोन हमारा ना एक होता है फिक्स कॉस्ट एक तरीके से, और जब हमारा ज़्यादा वॉल्यूम में हमारा प्रॉफिट आता है ना तो फिर फिक्स कॉस्ट लेके काम करना बेटर है। अगर प्रॉफिट ही कम वैल्यू में है तो भैया फिक्स कॉस्ट कम पालो, नहीं तो बिजनेस बहुत नुकसान में जा सकता है, बंद भी हो सकता है। अब कहता है भैया बोथ केस में फाइनेंशियल लीवरेज निकालो, तो डीएफएल की बात करिए इसने, तो डीएफएल क्या होगा, डिवाइड करोगे तो इसका तो वन आ जाएगा, इसका डीएफएल डिवाइड करोगे तो अलग आ जाएगा। डीएफएल क्या आ जाएगा हमारा 20 डिवाइडेड बाय 14 इंटू हंड्रेड, तो सॉरी 20 डिवाइडेड बाय 14 आएगा, 100 नहीं होगा, 1.42। तो डीएफएल पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो ये बेटर है, ये बेकार है, क्योंकि इसका फाइनेंशियल लीवरेज क्या है, ज्यादा है। आप देख भी पा रहे हो, वैसे भी मैंने कहा भैया अगर डीएफएल की बात करें फाइनेंशियल लीवरेज तो ये ज्यादा है हमारा इसका। और अगर हम इसको कर दें हम दो, ये कितना आ गया, दो आ जाएगा ना, दस पाँच नहीं वन ही आएगा ये, तो ये क्या आएगा हमारा वन, और यहाँ पे आ जाएगा हमारा दस चार, दस डिवाइडेड बाई चार, टू पॉइंट फाइव। तो ये भी बेकार है हमारा। तो यहीं तक आंसर क्वेश्चन में पूछा गया है। अब बच्चों का कहना है सर बुक के अंदर जो आंसर दे रखा है कमेंट, कमेंट को मैं एक बार पढ़ के एक्सप्लेन कर देता हूं। कहता है solid limited does not have any financial leverage so no debt, 50% decrease in EBIT, 20% 10% result decrease in EPS also 50%, मतलब वो रहेगा। लेकिन जो दूसरी कंपनी है उसके अंदर साउंड लिमिटेड 50% लीवरेज है, तो आपका यहाँ पे 20 और 10% पे ईपीएस दे दिया इसने, that is decrease in 71% the financial leverage of firm 20% return. तो कहता है जैसे ही डिक्रीज होगा ना हमारा तो फाइनेंशियल लीवरेज भी हमारा देखें, तो अगर मैं बात कर रहा हूं यहां से तो फाइनेंशियल लीवरेज की ये बात कर रहे हैं कि क्या फर्क पड़ा, कब की बात कर रहा है फाइनेंशियल लीवरेज का, तो फाइनेंशियल लीवरेज यहां पे देखो आपका बात कर रहे हैं डिक्रीज का, तो ये वाला पॉइंट चूज करो आप, क्योंकि फाइनेंशियल लीवरेज यहां पे डेट वाले में ये वाला पॉइंट देखो और ये वाला पॉइंट देखो, तो अगर हमारा ईबीआईटी ज्यादा है उस केस में तो हमारा percentage change in financial leverage, तो वही सिंपल बेस ईयर लोगे और डिवाइड क्या करोगे चेंज से, तो डिवाइड चेंज कितना है 2.5 माइनस में 1.42, तो ये आ जाएगा 1.42 year base year divided by 0.18, zero point, one point ये इस पे बच्चे कंफ्यूज थे। 1.08, ठीक है, तो 1.42 डिवाइडेड बाय 1.08, तो ये देखेंगे 131 क्यों आ रहा है ये, बेस तो सही लिया मैंने, बेस ईयर तो एकदम ठीक ले रखा है। कितने परसेंट कह रहे हैं, डिक्रीज 71%। कहता है sound there is 50% leverage decrease to 50% in EBIT। EBIT 50% कम हो गया क्या? हाँ ठीक है। 10 to 2 EPS also decrease 1.4 to 4। अच्छा ये ईपीएस का परसेंटेज है, मैं एफएल का परसेंटेज, ईपीएस क्या है हमारा, ईपीएस देखो यहाँ पे ये है और इसका ये है ईपीएस, तो 0.4 डिवाइडेड बाय डिफरेंस कितना आ गया, 1.4 डिवाइडेड बाय 0.4, 3.5, 1.4 माइनस में 0.4, 1, 0.4 डिवाइडेड बाय तो 40 होगा। चेंज कितने परसेंट हो गया हमारा, डिफरेंस 1 है, डिफरेंस इनका 1 है और डिवाइडेड बाय 1.4, तो 1 डिवाइडेड बाय 1.4, तो ये आ गया हमारा 71%। तो बच्चे ये पूछ रहे थे क्या है, वैसे वो कमेंट में लिखना जरूरी नहीं है, फिर भी मैं बता दूं, percentage change in EPS, change in EPS, EPS divided by base, यानी आपका जिसको बेस मान रहे हो चेंज करने के लिए, तो चेंज इन ईपीएस कितना आ गया, इनमें से इनमें बीच का डिफरेंस ले लो तो 1 आ गया। इसको डिवाइड किससे करोगे, 1.4 से करोगे और इनटू में क्या कर दोगे 100। तो ये कहना है कि भैया हमारा जो है ना पहले 1.4 था और फिर 4 हो गया, तो यानी 71.4% से हमारा ईपीएस डिक्रीज हो गया। जबकि यहाँ पे देखा जाए बोला है कि ये तो देखो 50% ही डिक्रीज हुआ, क्योंकि हमारा अगर रिटर्न 50% डिक्रीज हुआ तो यहाँ हमारा ईपीएस भी 50% डिक्रीज हुआ, जबकि दूसरे वाले केस में हमारा रिटर्न तो 50% डिक्रीज हुआ लेकिन ईपीएस जो डिक्रीज हो गया वो कितना डिक्रीज हो गया हमारा 71.4% डिक्रीज हो गया। बस यही बताना चाह रहा है ये इसमें। क्लियर है आपको? क्लियर है? बताइए फटाफट से। अब जो कमेंट पढ़ के बच्चे थोड़ा सा कंफ्यूज थे वो मैंने बता दिया। सर कल बैच ज्वाइन करा है तो कैसे करें? जिन बच्चों ने करा है तो मैं अगली क्लास में न्यू चैप्टर स्टार्ट करूंगा, इसको आप पहले करेंगे और अगली क्लास की जो चैप्टर स्टार्ट होगी पीछे से इतना लेना देना नहीं है, वो बच्चे अगली क्लास का वेट करेंगे थोड़ा सा। चलिए आप 14 में बताइए अपलोडेड है ये 14, 15 और 16 है। 14 अपलोडेड है बताइए। ओहो, कमेंट में बता दीजिए 14 अपलोडेड है या ये समझाना है। यस अपलोडेड है, फिर तो कोई दिक्कत नहीं है। 15 बताइए, 15 बताइए अपलोडेड है या नहीं। एक बार फाइनेंशियल ब्रेक इवन पॉइंट बता दीजिए। ओ हाँ, ये रह गया था, वैसे तो मैंने भी बताया होगा। देखो फाइनेंशियल ब्रेक इवन पॉइंट, जिसको मैं एफ बी पी कह देता हूं, ठीक है, F B P financial break even. तो F B P is equal to interest कोई भी हो प्लस अगर कोई प्रेफरेंशियल डिविडेंड है, प्रेफरेंशियल डिविडेंड, इन दोनों को जोड़ दो और any kind of fix percentage किसी को देते हो उन सभी को अगर जोड़ दोगे तो वो फाइनेंशियल ब्रेक इवन पॉइंट हो जाता है। सिंपल सा फंडा है और कुछ नहीं करना। तो अगर इस क्वेश्चन में फाइनेंशियल लीवरेज, इसमें तो फाइनेंशियल ब्रेक इवन बोला हुआ है क्या? नहीं बोला हुआ, फॉर्मूला यही है। अगर मैं आपके इस सवाल में पूछूँ तो जो डेट है, डेट के ऊपर 12% निकाल दो, वही फाइनेंशियल ब्रेक इवन पॉइंट होगा।